आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. हमने ब्रेक से पहले बात की hemant soren की। hemant soren इस्तीफा दे सकते हैं अगर उन्हें जाना पड़ता है ED के सामने। ऐसी सूरत में उनको लगता है कि ED उन्हें गिरफ्तार कर सकती है और तमाम चर्चाएं इस बात की हैं कि वो अपनी पत्नी कल्पना सोरेन को मुख्यमंत्री बना सकते हैं। ऐसा ही कुछ मामला दिल्ली में अरविंद केजरीवाल के साथ भी चल रहा है। अरविंद केजरीवाल को आज ED के सामने पेश होना था, वो आज भी नहीं गए। एक बार फिर उन्होंने ED के समन को ही गैर कानूनी बताया और उनका कहना है कि चुनाव से ऐन पहले ये समन उनको बार बार दिया जाना, ये कहीं ना कहीं नियत पर सवाल उठाता है ED की जांच के। अब आगे अरविंद केजरीवाल क्या करेंगे, इसको लेकर के वो पहली स्थिति स्पष्ट कर चुके हैं कि वो किसी भी सूरत में इस्तीफा देने नहीं जा रहे हैं। लेकिन क्या अरविंद केजरीवाल की भी देर सवेर गिरफ्तारी तय मानी जाए, इस पर हम लोग बात कर सकते हैं। आज उनको 11 बजे पेश होना था, अरविंद केजरीवाल नहीं गए आज भी। उन्होंने फिर एक बार कहा है कि समन गैर कानूनी है, ED को इख्तियार नहीं है कि उन्हें इस तरीके से समन करे। और बार बार उनकी पार्टी ये पूछ रही है कि ED उन्हें किस हैसियत से बुला रही है, ये तो पहले उनको बताया जाए कि वो आरोपी हैं, इस पूरे मामले में गवाह हैं या किसी और हैसियत से।
देखिए, मुझे अगर किसी को बुलाना हो, पुलिस को भी बुलाना हो, तो वो किसी भी मामले में पूछताछ के लिए तो बुला ही सकती है कि भाई ये ज़रूरी नहीं है कि वो मैं एक्यूज्ड ही हूँ, मेरे पास जानकारी है, इसके लिए भी बुला सकती है कि अगर आपके पास जानकारी है तो आप हमारे को डिस्क्लोज करिए। अगर अरविंद केजरीवाल जो है वो मुख्यमंत्री रहे इस पूरे दौरान, तो ऐसा नहीं होता कि कोई व्यक्ति मुख्यमंत्री हो, हेड ऑफ the state हो, उसको ये पता ना हो कि उसके स्टेट में क्या क्या हो रहा है। अब ऐसा तो है नहीं उनकी जानकारी के बिना आबकारी नीति बन गई होगी और उस आबकारी नीति में क्या क्या हुआ होगा उनकी जानकारी के बिना हो गया होगा। आखिरकार आबकारी नीति में उनका कोई तो इन्वॉल्वमेंट रहा ही होगा, चाहे फाइल साइन करने का इन्वॉल्वमेंट रहा हो। तो मुझे लगता है कि ऐसी स्थिति में अगर ED जो है उनको जानकारी लेने के लिए बुला रही है तो उनको जाना चाहिए और ED के सामने जो है अपनी बात रखनी चाहिए। ED हो सकता है उनका बयान ही दर्ज करना चाहे कि भाई आपको क्या क्या जानकारी है। दूसरी बात यहाँ पे ये भी आती है जो उनकी पार्टी कह रही है कि चुनावों से पहले बुलाया जा रहा था कि वो जो है चुनावों में जो कैंपेन ना कर पाएँ। तो हमारे देश में कभी भी किसी को बुलाया जाएगा तो वो चुनावों के आसपास ही होगा, कभी किसी स्टेट में चुनाव हो रहा होगा, कभी किसी स्टेट में हो रहा होगा। तो ये अगर प्ली लेंगे तो कभी भी अरविंद केजरीवाल जो है वो ED के सामने नहीं जाएंगे। शायद यही मंशा अरविंद केजरीवाल की है कि उन्हें ED के सामने ना जाना पड़े या वो ना जाएं और उसके बाद जो ED की कार्रवाई होगी उसको लेकर वो उसका पॉलिटिकल जो गेन है या पॉलिटिकल फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे।
नहीं, ये बात तो सही है। जब इनफैक्ट उनको दूसरा समन आया था इससे पहले वाला, तब विधानसभा के चुनाव होने वाले थे इन 5 राज्यों के, तब उन्होंने कहा था कि वो इसके लिए प्रचार ना कर पाए, इसलिए उनको बुला लिया गया।
हाँ, तो अब लोकसभा के बाद फिर उसके बाद फिर विधानसभा चुनाव है लोकसभा के बाद कई राज्यों में, तो फिर तो इस तरह से तो वो कभी भी नहीं जाएंगे।
अब वो कह रहे हैं लोकसभा चुनाव से पहले क्यों बुलाया?
अगर ये बात होगी कि चुनाव में प्रचार करने नहीं, वो तो हर जगह पे अपने कैंडिडेट खड़ा कर रहे हैं आजकल, सारे स्टेट्स में खड़ा करते हैं वो तो कैंडिडेट, तो फिर तो बिल्कुल ही मुश्किल हो जाएगी कि ये तो कैसे जाएंगे फिर? अगर यही प्ली जो है अगर मान ली जाए कि अच्छा चुनाव में प्रचार ना करने के कारण या ना करने देना चाहती है, बाकी बीजेपी नहीं करने देना चाहती, केंद्र सरकार नहीं करने देना, तो फिर तो कभी नहीं जाएंगे वो।
जी शायद
वैसे रोचक हो जाएगा कि अगर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट वो ईडी कहे कि भैया ठीक है अब हम अदालत के सामने जा रहे हैं, और वो अरविंद केजरीवाल जी की पार्टी के प्रत्याशियों को मिले मत को रख दे आंकड़ों को, और वो कहे कि देखिए ये स्थिति है, इनको इनके जाने से खूब प्रचार कर लिए, एक जहां सिंगरौली थी वहां उनको लग रहा था कि कुछ हो जाएगा, वहां भी कुछ नहीं हुआ। वो और भगवंत मान जी बड़ी लंबी चौड़ी सभा किए थे, रोड शो किए थे। जब किसी पार्टी के नेता का ये आता है कि हमको चुनाव में कोई लाभ मिल जाए उससे रोकने के लिए एजेंसी काम कर रही है, तो ये संदेह और गहरा हो जाता है। क्योंकि इन चारों राज्यों में, 5 राज्य थे, 4 की वो बात कर रहे थे, इन चारों राज्यों में अरविंद जी की पार्टी की जमानत जब्त पार्टी वाली स्थिति रही। अब उसके बाद वो कह रहे हैं कि लोकसभा चुनाव का अभी तक नोटिफिकेशन भी नहीं आया है। अगर वो पूरी तरह से पाक साफ होते तो वो कहते ठीक है हम आते हैं, जो भी कुछ होगा बयानबाजी होगी, जो कुछ होगा हम छूट जाएंगे। लेकिन उनको डर है, उनको डर है कि जनवरी महीना शुरू हो गया है, अगर इस वक्त ईडी ने गिरफ्तारी कर ली, जिसकी आशंका बहुत ज्यादा है, वो भले ही सौरभ भारद्वाज से लेकर आतिशी से लेकर सारी पार्टी पूछ रही है किस हैसियत से बुलाया, तो हैसियत तो बड़ी साफ है, जो हम लोगों ने देखा है, जो समाचार आए कि भाई वो किसी से बात किया है उन्होंने फेस टाइम पर। अब इसमें कोई अलग से पूछा जाए कि आप कौन से अभियुक्त हैं, कौन से गवाह हैं, कौन सा मामला है, तो मामला शराब घोटाले का है। क्या हुआ, आपकी सरकार थी, आपके शराब मंत्री के ऊपर यह आरोप है। उसके बाद क्या हुआ, आपका एक राज्यसभा सांसद जिसके यहां बैठकर डील हुई, जो भी उसमें आरोपी बताया जा रहा है। अब इतने के बाद अगर बार बार ये पूछ रहे हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ उन्हें डर लग रहा है कि अगर गिरफ्तारी हो गई तो हमारी सरकार और हमारी पार्टी का क्या होगा, और वो डर वाजिब है, इसलिए बेहतर है, मतलब मैं इसको गलत भी नहीं मानता हूं कि आप राजनीतिक तौर पर जो कुछ देख रहे हैं तो उसका कोई तो रणनीति बनाएंगे ना, तो वो रणनीति बनाई जा रही कि हम इसको पॉलिटिकल तमाशे में बदल सके और लोगों को बता सकें कि नरेंद्र मोदी अमित शाह सुबह उठते हैं, ईडी डायरेक्टर को फोन करते हैं कि आज अरविंद जी को समन भेज देना है, तो एक बार विपश्यना, एक बार कुछ और, और अब कह रहे हैं लोकसभा चुनाव।
नहीं, लेकिन वो तो रणनीति के लिहाज से तो वो, जैसे अभी हम hemant soren की बात कर रहे थे, उनको तो चलिए ये तय करना है कि मैं अपनी पत्नी को बनाऊं कि भाई को बनाऊं कि भाभी को बनाऊं, किस पर मैं सबसे ज्यादा भरोसा कर सकता हूं या नहीं कर सकता। वो तो किसी पर भरोसा नहीं कर सकते। वो कह रहे हैं मैं इस्तीफा ही नहीं दूंगा, सरकार चलानी पड़ेगी तो मैं जेल से सरकार चलाऊंगा।
नहीं, लेकिन मान लीजिए दिल्ली की जनता और सारे लोग कह रहे हैं तो बेचारे न माने। अरविंद जी तो पहले दिन से कहते हैं कि हम तो जनता का मानते हैं, प्लेबिसाइट का मतलब वो तो जनमत संग्रह वाले नेता है ना, वो हर बार कहते हैं जनमत संग्रह कराते हैं। हाँ, पार्टी से किसी को निकालना है, किसी को हटा देना है, कुछ करना है तो वो नहीं मानते, लेकिन जनता को मानते हैं बहुत। मतलब राजनीति में ऐसे नेता कहाँ होते हैं जैसे अरविंद जी हैं। और इसीलिए अब ठीक है, अब उन्होंने कहा था जनता ने बहुत दबाव बनाया तो उन्होंने घर बढ़िया बनवा लिया, जनता ने दबाव बनाया तो थोड़ा अच्छी गाड़ी में चलने लगे। अब दूसरे भी तो चलते हैं, तो आप लोग पता नहीं क्यों मीडिया में इसकी चर्चा ही नहीं होती, सब मुख्यमंत्री वैसे रहते हैं। अरविंद जी तो अभी भी नीली शर्ट वही वाली पहनते हैं। तो मुझे लगता है कि अरविंद केजरीवाल सचमुच भारतीय राजनीति में एक ऐसा उदाहरण बनने जा रहे हैं। अगर जेल से सरकार बनी तो मैंने कल भी कहा था, पहले भी कहा था, फिर से दोहरा रहा हूं, सर्वोच्च न्यायालय की खंडपीठ इसे सुनेगी कि क्या किसी मुख्यमंत्री को जेल से राज चलाने का अधिकार होना चाहिए, क्या इस तरह से लोकतंत्र का प्रहसन बनाया जाना चाहिए।
मैं तो ये कह रहा हूँ, बीजेपी अगर ये भी मांग कर रही है, जो सर्वे किया है केजरीवाल जी ने सारी दिल्ली की जनता में, वो भी उनको भी मांग कर लेनी चाहिए कि भाई दिखाइए सारी पर्चियां जिस पे जो है दिया गया है। यहाँ पे ईवीएम में जहाँ मांग रहे हैं तो यहाँ पे भी मांग ले, बीजेपी मांग ले कि अच्छा दिखाइए कहाँ क्या कितने कितने लोगों ने इसमें फेवर में वोट किया।
वीवीपैट वाला।
जी
देखिए, इतना आसान होता कि जेल से सरकार चला लेंगे तो अरविंद केजरीवाल भी पहली बार ही ईडी के सामने पेश हो जाते कि आप मुझे गिरफ्तार कर लीजिए, मैं जेल से सरकार चला लूंगा। अरविंद केजरीवाल जानते हैं कि जेल से सरकार किसी स्थिति में वो नहीं चला सकते हैं, उनके ऊपर इतना नैतिक दबाव रहेगा कि जिस दिन वो गिरफ्तार होंगे उन्हें इस्तीफा देना होगा अपनी राजनीति को बचाने के लिए। और ईडी कोई उन्हें सिर्फ पूछताछ के लिए, सिर्फ बेसिक जानकारी लेने के लिए नहीं बुला रही है, ईडी उनको इसलिए बुला रही है क्योंकि manish sisodia जेल के अंदर है, रूंगटा जो सरकारी गवाह बन गए, दिनेश अरोड़ा जो सरकारी गवाह बन गए, समीर महेंद्रू जो जेल के अंदर है, इन लोगों ने लिख कर दिया है कि जो उन्होंने पैसा दिया था आम आदमी पार्टी को उसकी जानकारी अरविंद केजरीवाल को है और अरविंद केजरीवाल से फेस टाइम पर उनके संजय सिंह ने बात कराई थी। अरविंद केजरीवाल को पूरा मालूम है कि पैसों का लेन देन कहाँ हुआ है, किसके माध्यम से पैसा आया, कितना पैसा आया, जो पैसा चुनाव में खर्च हुआ कितना पैसा चुनाव में खर्च हुआ है, और आम आदमी पार्टी क्यों इसके अंदर एक आरोपी बन रही है जिसको पैसा इस्तेमाल हुआ है। मुझे लग रहा है केजरीवाल को पूरा मालूम है कि सारी खबर ईडी के पास है और सबूत भी ईडी के पास पहुंच चुके हैं और बस अब ईडी इस बात का इंतजार कर रही है कि अरविंद केजरीवाल कब उनके बुलावे पर आए, उनके प्रश्नों का जवाब दें। और ईडी जानती है कि अरविंद केजरीवाल अपनी बेगुनाह का कोई सबूत पेश नहीं कर पाएंगे और उनका गिरफ्तार होना तय है, ये अरविंद केजरीवाल भी जानते हैं और इसी कारण वह बार बार ईडी के सामने जाने से बच रहे हैं। अगर अरविंद केजरीवाल के अंदर थोड़ा भी मालूम होता कि मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं हूं तो वह तुरंत जांच एजेंसी के सामने शामिल हो जाते। लेकिन अब यह तय है कि जिस हिसाब से hemant soren का 7 बार हुआ है, मुझे लग रहा है कि ऐसा कोई लॉ नहीं ईडी के अंदर कि आप 7 या 8 बार तक किसी को गिरफ्तार नहीं कर सकते, आपको 7 बार नोटिस देना ही पड़ेगा। अरविंद केजरीवाल का 3 बार हो गया, मुझे लग रहा है एक आध बार और होगा। उसके बाद अरविंद केजरीवाल की भी वही स्थिति होने वाली है जो आने वाले दिनों में hemant soren की होने वाली है।
जी।
अरविंद केजरीवाल को पेश होना ही होगा, या तो ईडी कहेगी कि आप बताइए, आपके घर में आए, सचिवालय में आए, आप दिन डिसाइड कर लीजिए, आप तारीख डिसाइड कर लीजिए, आप समय बता दीजिए, हम पूछताछ करने आते हैं। उसके बाद भी अगर केजरीवाल तैयार नहीं होंगे तो ये तय है कि केजरीवाल जेल जाएंगे या ईडी उनके घर पर जाकर दरवाजा खटखटाएगी कि हम आ गए हैं, अब आप हमें जवाब दीजिए।
अब जरा आज की एक और अहम खबर की ओर बढ़ते हैं। ये मामला भी आप इस तरीके से इसको देख सकते हैं कि विपक्ष के पास एक बहुत बड़ा मुद्दा ये उसको लगता है कि है अडानी का मुद्दा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने आज जो फैसला दिया है उससे इस मामले में काफी हद तक इसमें इसकी जो धार थी वो कुंद हो गई है। सुप्रीम कोर्ट ने अडानी के मामले पर आज एसआईटी की जांच कराने से इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस मामले की जांच सेबी कर रही है, सेबी ही इसकी जांच करेगी। कुल 22 मामले थे जिनकी जांच सुप्रीम कोर्ट ने सेबी को सौंपी थी। मामला जुड़ा हुआ था हिंडनबर्ग जो यूएस बेस्ड फर्म है उसकी एक रिपोर्ट से, जिसमें यह आरोप लगाया गया था कि बड़े पैमाने पर इनसाइड ट्रेडिंग की है अडानी ने। कॉरपोरेट इतिहास का एक सबसे बड़ा घोटाला बताया गया था, जिस तरीके से अडानी के शेयर जो है वो चढ़े और उनके पीछे दावा यह किया गया था कि बहुत बड़े पैमाने पर मैल प्रैक्टिसेस थी अडानी ग्रुप की, जो उसने दुनिया से छुपाई थी। अब सुप्रीम कोर्ट इस बात की सुनवाई कर रहा था कि क्या एक एसआईटी बना करके इस मामले की जांच सीधे सीधे सुप्रीम कोर्ट कराए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जांच सेबी कर रहा है और सेबी ही इसकी आगे जांच करेगा, इसमें वो दखल नहीं देगा। कुल 22 मामलों की जांच होनी थी, 20 मामलों की जांच जो है वो पूरी हो चुकी है, 2 मामले बचे हैं। 3 महीने का समय सुप्रीम कोर्ट ने सेबी को और दिया है कि वो ये अपनी जांच पूरी कर ले। इससे आगे बढ़कर सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि हिंडनबर्ग ने, जो कि एक शॉर्ट सेलिंग फर्म भी है, वो अगर ऐसा लगता है कि उसने ये रिपोर्ट छाप करके और जिस तरीके से अडानी के शेयर गिरे थे, अरबों रुपए नीचे पहुंच गया था अडानी का जो पूरा का पूरा एम्पायर था, उससे अगर उन्होंने कोई गलत तरीके से मुनाफा कमाया तो उसकी भी जांच सेबी कर सकता है। लेकिन इसको आप अगर पॉलिटिकली देखिए तो राहुल गांधी, ममता बनर्जी, तमाम विपक्ष जो है, या अभी हम अरविंद केजरीवाल की बात कर रहे हैं तो आम आदमी पार्टी, सब अडानी का शोर मचाते हैं। हर व्यक्ति प्रधानमंत्री का नाम लेकर के सीधा आरोप लगाता है कि अडानी को फायदा पहुंचाया जा रहा है, और कांग्रेस पार्टी तो यहां तक चली जाती है आरोप लगाने में कि प्रधानमंत्री अडानी के लिए काम करते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला आने के बाद उनके इन सारे आरोपों का जो दम था वो कहीं ना कहीं निकलता हुआ दिखाई दिया। हर्ष जी आपको इस पूरा मामला जो है और विस्तार से समझा पाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने जो आज कहा है, क्या क्या समझे उसका मतलब?
नहीं, देखिए, इसको तीन मोटे मोटे बिंदु में इसको समझना चाहिए और बड़ा ज़रूरी है ये देश के लिए समझना। सबसे पहला तो ये कि इस देश में कितना भी बड़ा आदमी हो, कितना भी बड़ा उद्योगपति हो, वो इस देश के कानूनों के दायरे में है। जब ये जांच सेबी के पास गई और जिसको कहें कि क्या उन्होंने अपने शेयरों की कीमत बढ़ा दी, क्या उन्होंने इनसाइडर ट्रेडिंग कराई, मतलब हम ही खरीदें हम ही बेचें, क्या उन्होंने अपने शेयरों की कीमत पर कुछ कहीं से अलग तरीके से पैसे लगवाए, एक तो मामला ये था। दूसरा जिसको बार बार कहा जाता है कि नियमों में बदलाव किया गया, यानी सेबी ने वो अडानी की कंपनी के लिए कई नियम बदल दिए, उनके पैटर्न में बदलाव की बात की गई, जिसको कहा गया जो सेबी के नए नियम है वो अडानी को लाभ पहुंचाते थे। और तीसरी बात जिसको लेकर पॉलिटिकल एजेंडा चलाया गया, जिसको लेकर राहुल गांधी आक्रामक रहते हैं, कि सरकार अडानी के ऊपर कोई भी जांच कराने से बचती है। अब इन तीनों का जवाब आज सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय में है। पहला, सीधे सीधे 24 कुल मामले थे, 24 में से 22 मामलों की जांच हुई। सेबी कह रही है कि अभी तक अडानी के खिलाफ ऐसा कोई मामला उनको नहीं दिखा है। 2 मामले बचे हैं। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा 3 महीने के अंदर जांच पूरी कीजिए और हमें बताइए। दूसरा, जो आधार बताए गए, जिस आधार पर यह पीआईएल दाखिल की गई थी, जिस एनजीओ ने, और कोई कहने की जरूरत नहीं, उसमें वही सारे वकील होते हैं, वही सारे एनजीओ होते हैं जो ऐसी याचिकाएं डालते हैं, वो एक भी ठोस प्रमाण नहीं दे सके। सर्वोच्च न्यायालय ने जो जस्टिस DY Chandrachud Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच थी, उन्होंने साफ साफ कहा कि अगर आप फिर हमें सबूत देंगे तो हम पुनः इस मामले को सुनेंगे, लेकिन आज की तारीख तक ऐसा कुछ नहीं। और जो बड़ी महत्वपूर्ण बात उन्होंने कही, उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट सेबी के मामले में जाकर बहुत दखल नहीं दे सकता है, वो एक बढ़िया से कॉन्स्टिट्यूटेड संस्था है, उसके पास अपने नियामक अधिकार है और उसको करे, हमारी लिमिटेशंस है। और उसके आगे कहा किसी विदेशी पब्लिकेशन में अनवेरीफाइड कोई बात हो, उसके आधार पर सर्वोच्च न्यायालय में आप आकर आप कहेंगे तो ये बिल्कुल ठीक नहीं है। अब अडानी जी, गौतम अडानी के लिए तो बड़ी खबर थी, अडानी जी प्रसन्न हो गए, उन्होंने सत्यमेव जयते लिख दिया है। लेकिन सवाल ये, राहुल गांधी आज के बाद क्या करेंगे? क्या यही बयानबाजी करेंगे कि अंबानी अडानी सब सरकार सब एक तरह से मिले हुए हैं? क्योंकि यहां पर यह भी समझिए कि जो अगर आरोप लगता है कि सारे शेयर अडानी ने खुद ही खरीद लिए थे, तो भैया शेयर के भाव गिर कैसे गए? बाजार में कोई खरीदने वाला होगा, कोई बेचने वाला होगा, तब ना खरीदने वाला होगा। मान लीजिए हमारा शेयर है, हम ही अपनी कंपनी के सारे शेयर लगाकर बैठे, और ये बड़ा तर्क है, इसको ध्यान से सुनना चाहिए। अगर गौतम अडानी ने खुद ही सारे शेयर खरीदे थे तो उन शेयरों के भाव उतने नहीं गिरने चाहिए थे कि तीसरे नंबर का अमीर आदमी वो सूची से ही बाहर हो जाता है, वो गौतम अडानी एकदम आउट हो जाते हैं, और वो जो पैसा लगा है वो सामान्य निवेशकों का था। तो मुझे लगता है कि ये भी ध्यान देना चाहिए, जो बार बार कहा जाता है कि भारत के खिलाफ, भारत के उद्योगपतियों के खिलाफ, और ये कोई छिपी बात नहीं है कि दुनिया के अलग अलग हिस्सों में अडानी समूह स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट कर रहा है, पोर्ट खरीद रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर के काम कर रहा है, देश में तो कर ही रहा है। मुझे लगता है आज के बाद बहुत कुछ साफ हो गया है। अब ये कि जो लोग नारा लगाते थे गवर्नमेंट बिक गई है, अब वो ये न कहने लगे कि सुप्रीम कोर्ट भी बिक गया है। हो सकता है चंद्रचूड़ जी को यह भी सुनना पड़े।
नहीं, अब जिसे हम कहते हैं क्लीन चिट, ये क्लीन चिट के बहुत करीब है या अभी ऐसा नहीं कह सकते?
नहीं, मुझे लगता है आज के मामले में अभी की बात करेंगे तो क्लीन चिट है। और मैं फिर से कहता हूं, कल को कोई अडानी कंपनी में गड़बड़ होगी तो जांच होगी, उसके कानून के दायरे में जो गड़बड़ करेंगे उनके ऊपर कार्रवाई होगी। लेकिन आज की तारीख में जब हम Kahani Kursi Ki में बात कर रहे हैं, सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के बाद, और सीजेआई की खंडपीठ है, ये कोई ऐसा नहीं है कि एक जज या दो जज ऐसे बैठे हुए, सीजेआई की 3 जजों की खंडपीठ है, वो कह रही है कोई अडानी ने गड़बड़ आज की तारीख तक नहीं की। हिंडनबर्ग की जो शॉर्ट सेलर है, यानी शॉर्ट सेलिंग करके जो पैसे बनाती है कंपनी, उसकी रिपोर्ट में छोटा सा भी रंच मात्र भी कोई ऐसा प्रमाण नहीं जिसके आधार पर गौतम अडानी या उनकी कंपनियों पर आरोप लगाए जा सके।
देखिए, इसमें कई सारे मामले जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट थी उसमें कई सारे मामले उठाए गए थे। उसमें ये मामला कहा गया था कि किस तरह से गौतम अडानी जो हैं उनकी फर्म में उनके परिवार के लोग जो हैं किस तरह से हावी हैं, एक बात ये थी। दूसरी बात उसमें ये थी कि उनके परिवार के लोगों, उनके छोटे भाई और उनके बड़े भाई को लेकर जो डीआरआई की जो सारे मामले हैं, उनके एक और जो ब्रदर इन लॉ है उनको डीआरआई का एक डायमंड, एक्चुअली क्या हुआ था कि एक डायमंड एक्सपोर्ट इंपोर्ट का मामला हुआ था, उसमें ये आरोप हिंडनबर्ग का है कि उसमें जो है गौतम अडानी ने अपना पैसा किस तरह से जो है फॉल्स रिसीट्स के ज़रिए बाहर भेजा, और उसके बाद विनोद अडानी जो उनके बड़े भाई हैं उन्होंने किस तरह से, ये आरोप हैं कि किस तरह से जो है फर्जी फर्म्स जो बनाई मॉरिशस में, सिंगापुर में और बाकी जगहों पर, किस तरह से उन फर्म्स के ज़रिए पैसा जो है दोबारा अडानी जो है उनकी फर्म्स में लगाया, जिसके कारण जो है जो शेयर के भाव हैं वो उठ खड़े हुए। तो ये सारे आरोप लगे थे। इसमें भी सेबी जो है अभी इस बात की जांच कर रही है कि क्या ऐसा कुछ जो है जो फर्म्स जो हैं फर्जी फर्म्स बनाई गई थी, क्या उनके ज़रिए ऐसा कुछ हुआ था, ये अभी सेबी जांच कर रही है। लेकिन जो बड़ा मामला है कि भाई आपको एसआईटी बैठानी चाहिए या सेबी के ऊपर ये जो शंका पैदा करने की कोशिश की गई थी कि सेबी की जांच जो है वो जो निष्पक्ष नहीं है, ये सारा सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। उसमें सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि हम सेबी पे विश्वास हमें उस पर जांच पे करना चाहिए और किसी जांच की ज़रूरत नहीं है। अब बात आती है कि हम जो अडानी की पूरी फर्म्स हैं उसमें किस तरह से, देखिए ऐसा नहीं है कि गौतम अडानी जो है उनकी फर्म्स जो हैं उसमें लोगों का बहुत पैसा नहीं लगा हुआ, भारतीय लोगों का अपने जो स्मॉल इन्वेस्टर्स हैं उनका बहुत पैसा लगा हुआ है। और अगर सबसे ज़्यादा नुकसान जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट है उससे हुआ तो वो स्मॉल इन्वेस्टर्स का हुआ। इसमें जिस तरह से शेयर गिरे उसके बाद स्मॉल इन्वेस्टर्स का जिस तरह नुकसान हुआ। अब आता है शॉर्ट सेलिंग का जो इशू है, जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा। हर्षवर्धन जी इकोनॉमिक उसके रहे हैं पत्रकार, तो वो ज़्यादा अच्छा बता पाएंगे, लेकिन मुझे जहाँ तक समझ है शॉर्ट सेलिंग ये होती है कि मेरे पास कोई शेयर नहीं है, मैंने उस शेयर को जो है उस दाम पे जो अभी दाम है उस पर बेच दिया, बाद में मैंने उसको कम दामों पर जब गिर गया शेयर तो कम दामों पर खरीद के उसको बराबर कर दिया। तो ये शॉर्ट सेलिंग होती है जिसका आरोप हिंडनबर्ग जो है उस पर है और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसकी जांच होनी चाहिए, क्या हिंडनबर्ग ने ऐसा करके पैसा कमाया है अडानी का जानबूझ के। अगर ये बात है तो फिर ये भी आरोपों की जांच होगी, क्या हिंडनबर्ग ने जानबूझ के इस तरह की रिपोर्ट छापी ताकि अडानी ग्रुप के जो शेयर्स हैं वो गिरे।
अब इसका जो पॉलिटिकल एस्पेक्ट है उस पर हम लोग बात करें। जैसे हर्षवर्धन जी ने कहा कि भाई क्या आप सुप्रीम कोर्ट के ऊपर सवाल खड़े किए जाते रहेंगे? आरोप लग रहे थे अडानी के ऊपर कि सरकार अडानी की मदद कर रही है, सेबी ठीक से जांच नहीं कर रहा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा सेबी की जांच पर सवाल नहीं खड़े करने चाहिए और सेबी ही जांच करेगा। सेबी 22 में से 20 मामलों में कह चुका कि कोई सबूत हमको नहीं मिले, 2 मामलों की जांच इसमें हो रही है अभी भी।
इसमें एक चीज सौरभ जी जोड़ दूं सिर्फ लोगों को जिससे समझ में आए। देखिए, जब हम कहते हैं ना कि स्टॉक मार्केट मैनिपुलेशन है, जो शेयर प्राइस है उसको इन्फ्लेट कर दिया गया है, यानी उसकी जितनी कीमत है उसका कई गुना हो गया है, बबल क्रिएट करने की कोशिश है। अगर उसकी जांच होगी तो कोई सीबीआई कोई ईडी उसकी जांच कर ही नहीं सकती। जिसको कहते हैं ना कि they are not well prepared, उनके पास वो टूल ही नहीं है। वो टूल किसके पास है? वो सेबी के पास है। इस देश में अलग अलग तरह के जो कहें कि नियम कायदे हैं, कायदे कानून हैं, उनकी जांच के लिए जो टूल होते हैं, अप्रोप्रिएट टूल्स होते हैं, वो जिस एजेंसी के पास होंगे वही जांच कर सकती है। और मुझे लगता है सेबी से बेहतर एजेंसी कोई नहीं है जो शेयर बाजार से जुड़े मामलों में कोई गड़बड़ हुई है तो नहीं गड़बड़ हुई है तो वो बता सके। ये जानना जरूरी होता है।
तो एसआईटी की मांग कर रहे थे, सुप्रीम कोर्ट ने कहा एसआईटी हम नहीं देंगे,
वो बिल्कुल अब कोई
उसका
हम नहीं
जरूरत नहीं, वो कह रहे थे
कोई मतलब भी नहीं है।
बनाएंगे।
देखिए एसआईटी का कोई मतलब भी नहीं है।
सीबीआई को दीजिए, एसआईटी बनाइए।
अगर उसके साथ अगर सपोजिटली सेबी अगर कहे कि मेरे को नहीं आपके साथ जो है कॉपरेट करना, तो क्या कर लेगी एसआईटी? तो देखिए ये तो सही बात बोल रहे हैं हर्षवर्धन जी कि भाई इसके लिए सही एजेंसी तो सेबी है जो कि इस चीज़ों की जांच कर सकती है कि क्या शेयरों में जो है आपने गलत तरीके से उसके भाव बढ़वाए हैं कि नहीं बढ़वाए।
तो विपक्ष का सारा आरोप क्या गलत सिद्ध हो गया, ऐसे कहें?
निश्चित रूप से ये पहली बार नहीं हुआ है। आप देखिए, विपक्ष लगातार एक गिरोह है जो लगातार प्रधानमंत्री मोदी और उसकी अडानी के आड़ में प्रधानमंत्री मोदी को बदनाम करने या ये बताने के लिए सरकार उनके लिए काम कर रही है। अब देखिए राफेल में क्या हुआ था। राफेल में सुप्रीम कोर्ट से क्लीन चिट सरकार को मिली, राहुल गांधी इतना बोलते रहे चौकीदार चोर है, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने क्लीन चिट दी। आर्टिकल 370 को लेकर क्या हुआ, लगातार ये कहते रहे कि इसके अंदर संवैधानिक चीजों का ध्यान नहीं रखा गया। सुप्रीम कोर्ट ने क्लीन चिट दे दी कि जो कुछ हुआ है बराबर हुआ है, सरकार ने सारे स्टेप्स प्रॉपर लिए, वह अध्याय खत्म हो गया। अब अडानी हिंडनबर्ग की एक रिपोर्ट के आधार पर यह बताने की कोशिश की गई कि इसके अंदर अडानी का इन्वॉल्वमेंट है। आज सुप्रीम कोर्ट ने वो भी बोल दिया कि 24 में से 22 मामले की जांच हो गई है, 2 मामले पेंडिंग है, 3 महीने में जांच कीजिए। सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कह दिया कि सेबी सक्षम एजेंसी है, वह जांच करेगी, इसके लिए किसी एसआईटी के बनाने की जरूरत नहीं है। अगर सुप्रीम कोर्ट को ऐसा लगता है कि इसके अंदर कोई मैनिपुलेशन हुआ है तो सुप्रीम कोर्ट एसआईटी को जाता है या सेबी से कुछ इंस्ट्रक्शन देता। सेबी को फ्री हैंड दिया गया, इसका मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट बात मानता है कि हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट थी वो झूठी थी और उसकी जांच करने की कोई जरूरत नहीं है, सेबी बराबर जांच कर रही है और 3 महीने में रिपोर्ट दो वो करके सबमिट 24 मामलों की जांच सबमिट कर देगी। मुझे लग रहा है कि विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है, तो इस तरीके से वो बातें निकाल करके कहीं किसी अखबार में कुछ छप गया या किसी की कोई रिपोर्ट आ गई है फर्जी, जिसका कोई तथ्य नहीं है, किसी सत्यता पर आधारित नहीं है, उससे पकड़ कर वो सुप्रीम कोर्ट में जाती है या माहौल बनाने की कोशिश करती है और बार बार वो मुंह की खाती है। मुझे लग रहा है अब चुनाव के पहले विपक्ष को जो एक बड़ा मुद्दा बनाने की कोशिश कर रही थी उस पर सुप्रीम कोर्ट ने पूर्ण विराम एक प्रकार से लगा दिया है। अब विपक्ष को समझ में आएगा कि किसी भी बेबुनियाद बात से वो किसी तरीके से अपना एजेंडा सेट नहीं कर सकते। लगता है विपक्ष के लिए एक तगड़ा सबक है।